दोस्तों, एक भाई ने सवाल पूछा है। सवाल यह है कि चढ़ाई पर गाड़ी पीछे लेते समय गाड़ी बंद क्यों हो जाता है? देखिए, एकदम आसान है, मैं आपको बताऊंगा, आपको समझ में आ जाएगा गाड़ी चढ़ाई पर पीछे कैसे लिया जाता है। लेकिन दोस्तों, बताने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, जानकारी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं और आप मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए जानते हैं चढ़ाई पर गाड़ी को पीछे कैसे लिया जाता है। दोस्तों, इस टॉपिक पर मैं कई वीडियो अपलोड कर चुका हूं, आप जाकर के देख सकते हैं चढ़ाई पर गाड़ी पीछे कैसे लिया जाता है। लेकिन आज मैं आपको कुछ और बताना चाहता हूं, आपको समझ में आ जाए अच्छे से चढ़ाई पर गाड़ी कैसे पीछे लेना है। तो देखिए, जैसे आप गाड़ी को आगे चलाते हैं उसी प्रकार से आपको गाड़ी को पीछे भी चलाना होता है। अगर आप गाड़ी को आगे चढ़ाई पर ले रहे हैं तो गाड़ी में हाफ क्लच अप्लाई करते हैं, उसके बाद ब्रेक पर से पैर हटाते हैं और रेस देते हैं और फिर क्लच को छोड़ते हैं। इसी प्रकार से आपको गाड़ी को पीछे भी लेना है, चढ़ाई पर भी और प्लेन रोड पर भी। लेकिन हाँ, मैं आपको एक ख़ास बात बताना चाहता हूँ, जब गाड़ी आप पीछे लेते हैं, चढ़ाई पर हो या प्लेन रोड पर, पूरा क्लच आपको नहीं छोड़ना है। अगर आप गाड़ी का पूरा क्लच छोड़कर गाड़ी पीछे लेते हैं तो गाड़ी की स्पीड बहुत ज़्यादा हो जाती है और आपसे नहीं संभलेगा। देखिए, हम लोग भी जब गाड़ी को पीछे लेते हैं तो हाफ क्लच में ही धीरे-धीरे पीछे लेते हैं अपने सेफ्टी के लिए। तो आपको कभी भी गाड़ी पीछे लेना है तो पूरा क्लच अप्लाई नहीं करना है, हाफ क्लच में गाड़ी को धीरे-धीरे पीछे लेना है और रोकना है, पीछे लेना है और रोकना है। ये तो हो गया कि आपको क्लच कितना अप्लाई करना है। चढ़ाई है तो आप हैंड ब्रेक और हाफ क्लच अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको नहीं समझ में आता है तो देखिए, कोई भी चीज़ आपको एक दिन में समझ में नहीं आएगा। आप अपने गाड़ी को कहीं खाली जगह पे ले जाएं जहां पे हल्का फुल्का चढ़ाई भी हो, वहां पर आप गाड़ी को ले जा कर के आराम से प्रैक्टिस करें, चढ़ाई पर कैसे आगे लेना है, कैसे पीछे लेना है। देखिए क्या होता है कि अपने गाड़ी को हल्का सा चढ़ाई पर जाकर रोक दें, ब्रेक लगा दें गाड़ी का। जब आपका गाड़ी रुक जाए तो आप अपने गाड़ी का क्लच हल्का सा धीरे धीरे छोड़ें। जब गाड़ी हाफ क्लच में आ जाए तो आप ब्रेक पर से पैर हटाएं। अगर आपका गाड़ी उस समय पीछे जा रहा है तो ब्रेक दबा लें, फिर और हल्का सा हाफ क्लच छोड़ें। थोड़ा सा और क्लच को जब छोड़ेंगे तो आपका गाड़ी एक समय ऐसा आएगा कि हाफ क्लच पे रुक जाएगा। आप ब्रेक पर से पैर हटाएंगे तो गाड़ी पीछे आगे नहीं होगा। तो आप ब्रेक पर से पैर हटाकर रेस पर रखें और रेस दें। रेस देते हुए गाड़ी का क्लच छोड़ें, पूरा क्लच। अगर आप आगे की तरफ गाड़ी चला रहे हैं तो पूरा क्लच छोड़ दें, गाड़ी को जाने दें। फिर उसके बाद जब गाड़ी थोड़ा स्पीड में हो जाए दस पंद्रह में, तो आप क्या करें, गाड़ी का क्लच दबा लें, रेस को छोड़ दें, तो गाड़ी अपने आप धीरे धीरे स्लो होने लगेगा। जब स्लो होने लगे तो रोकने के लिए आपको ब्रेक नहीं लगाना है, आपको अपने गाड़ी का फिर वापस हल्का सा हाफ क्लच छोड़ना है और रेस देना है, फिर गाड़ी को पिकअप में लाना है। जब फिर पिकअप में आ जाए फिर आपको वही काम करना है, क्लच दबाना है, रेस को छोड़ देना है। जब गाड़ी धीरे धीरे स्लो होने लगे फिर आपको क्लच छोड़ते हुए रेस को देना है। तो बार बार जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि हाफ क्लच क्या होता है।
इसी प्रकार से आप पीछे का भी प्रैक्टिस अच्छे से कर लें, उसके बाद आप गाड़ी कहीं भी ले जा सकते हैं, चाहे चढ़ाई हो या ना हो, आप अपने गाड़ी को आराम से हाफ क्लच में कंट्रोल कर लेंगे। दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। तो चलिए मिलते हैं किसी और जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।